प्यारे बच्चों आप सब का जय महादेव बिद्याकुल परिवार में स्वागत हैं चलिए आज हम लोग जो है प्लास के शुरुवात करते हैं हम लोगों के आज पढ़ने का जो टापिक है असोक के फूल असोक की फूल की व्याक्षा हम लोग पढ़ रहे हैं असोक के फूल की व्याक्षा का आज तीसरा पार्ट चलेगा ठीक है जल्ली से ख्लास को सेयर कर दीजिए लाइक कर दीजिए फिर ख्लास के शुरुवात होगी जल्दी से class को share कर दीजिए जल्दी से class को share कर दीजिए ठीक है जल्दी class को share कर जल्दी से और अब हिंदी के class रूख हो गई है वह उधर पर मुकेसर पढ़ा रहे थे तो उसके बाद तुरंत ये class like हो गई है जल्दी से class share करें फिर उसके बाद हम लोग पढ़ते हैं सब लोग जल्दी से class share करें class को like करें और जितनी आपकी attendance है कम से कम उतनी like होनी चाहिए तब फिर आगे शुरुआत होगे जल्दी करें लाइक और दूनों जो आप लोग है जितनी attendance हो जानी चाहिए पहले फिर उसके बाद हम बात करेंगे ठीक है ना जल्दी करिए जल्दी attendance बढ़ाई है like बढ़ाई है जल्दी बढ़ाई है फिर आप लोग कहते हैं कि सब्सक्राइब देर हो गई यह हो गया जल्दी से करिए शुरुआत करें ठीक है अटेंडेंस तो बढ़ गई भी लाइक नहीं बढ़ी लेजिए फ्लास के शुरुआत होती है अब अब हम लोग पढ़ना चुरू करते हैं ठीक है लास शुरू किया जाए भाई अब सबको गुड आप्टर नून सबको मेरी तरफ से चैनल की तरफ से चैनल परिवार की तरफ से बहुत-बहुत सोब काम ना है आप लोगों का उज्वल भविस्व हो और शी तरह से पढ़ते रहिए ना ठीक है शुरू किया जाता है अभी भी कमी है जल्दी फुस को पूरा करिए चलते हैं कि लेकिन मेरे मानने और ना मानने से क्या होता है क्या कहते हैं इश्वी तन के आरम से लेकर के आसपास असोप का स्तांडार कुस्प भारती धर्म साहित और सिल्प में अद्बुत महिमा के साथ आया था पिछले टापिक को इस टापिक से रिलेट कराते हुए जोडते हुए पिछले क्लास से इस क्लास को जोडते हुए तो असोक के महत्यों के विश्य में बात करते हुए लेखक कहते हैं क्या कहते हैं कि लेखक कहते हैं मैं मानू या न मानू या असोक का महत्यों कम हुगा है या ज्यादा हुगा है जो सम्मान मिलना चाहिए वो मिला है अथवा नहीं मिला है सम्मान मिलना चाहिए वो मिला है थवा नहीं मिला है यह तत्थ मैं मान लू लेकिन इसका कोई प्रभाव असोक के महत्तों के विशय में असोक की विशेष्टा के विशय में साहित के सिध्धानतों के विशय में कुछ नहीं कहा जा सकता है फिर क्या हो गया आगे करें हैं कि उसी समय कहते हैं क्या हुआ प्रथम सताब्दी इस्वी सन के आरंब में क्या हो गया असोक के पुस्प का महत्व धीरे धीरे बढ़ता चला गया ये शानदार पुस्प माने सान से मान से सम्मान से इज्जत से ये पुस्प भारती साहित्य में आया भारती सभ्धता में आया भारती दर्सन में आया कह रहे हैं कि भारती धर्म में इसका वर्णन है साहित्य में वर्णन है सिल्प में वर्णन है और अदभुद महिमा जनक क्या होता है भाई आश्च्यरिय जनक माने आश्च्यरिय उत्पन करने वाला ऐसा वर्णन है ऐसा वर्णन पढ़ने को देखने को मिलता है इस वर्णन को देख करके आश्च्यरिय हो जाता है आया अदभुद महिमा माने गाउरो संवान इज्जत के साथ फिर क्या कह दिया आया और कुसी समय सताब्दियों से परचित यक्षों गंधरवों कहते हैं जो क्या थी सताब्दियों से सैकड़ों वर्षों से सताब्दी का मतलब सैकड़ो वर्षों से क्या हो गया जो परचित थी किस से यक्ष से गंधर्म से और क्या थे ने भारती धर्म साधना को एकदम नमीन रूप में बदल दिया जो भारती धर्म था भारती साधना पद्ध थी भारती परंपरा थी भारती रीट थी भारती संस्कृत थी भारती धर्म था भार नवीन सरूप उनका आकार प्रकार सिध्धान्त उनका आकार प्रकार सिध्धान्त दोनों ही भारती संस्कृती का सिध्धान्त असोक के फूल की उपस्थिति दिक कारण वो क्या हो गया है उसका कलेवर ही चेंद हो गया है आकार प्रकार रूप रंग ढंग रीती आदि सब फिर क्या कहते हैं? पंडितों ने सायद ठीक से समझाया है कि गंधर और यक्ष कंदर्प वस्तुता एक ही सब्द के भिन भिन उच्चारण है. क्या किया भाई? ये पंडितों ने बताया कि गंधर्व, कंदर्प और यक्ष समझाया कि गंधर्व और कंदर्प वस्तुता एक ही सब्द के भिन भिन उच्चारण है. गंधर्व का मतलब होता है जातिया समू का बोध कराने वाला ये सब्द है. गंधर्व. और कंदर्प क्या है? वो है कामदेव. और कामदेव क्या है भाई? वो एक गंधर्व है. ठीक है न? ठीक है न? देखिए यक्ष गंधर्व ये अलग-अलग त्रेडियां है. यक्ष क का मतले से आपको मनुष्य कहा जाता है मनुष्य क्या हो गया वो यक्ष जाती हो गई और उस यक्ष में कंदर्प जो काम देव हो गए वो व्यक्तिगत संग्या हो गई वाई एक होती है व्यक्तिवाचक संग्या तो यक्ष जो है वो जाती वाचक संग्या है समूह वाचक संग्या है ठीक है ना जाति वाचक संग्या है समूह वाचक संग्या है और कंदर्प जो है कामदेव जो है वो क्या है वो कौन सी संग्या है आप बताईए कौन सी संग्या है कंदर्प कंदर्प कौन सी संग्या है समूह वाचक संग्या है जाति वाचक संग्या है या व्यक्ति वाचक संग्या है बताए जल्दी बताए एक और ले से कांधर्प संग्या है इतना अंतर है समझ में आ गया बास समझ में आ गई कि नहीं समझ में आ गई अगर यह बास समझ में आ गई तब हम लोग आगे बढ़ेंगे समझ में आया है समझ में आ गया जो मैंने बताया देवता अलग होते हैं यक्ष अलग होते हैं किनर अलग होते हैं भगवान अलग होते हैं इन सब चीजों के भी सह मैं अगर चर्था करेंगे तो सारी चीजों चली जाएंगे ठीक है न? जो यहाँ पे लिखा है वो आपको समझ में आना चाहिए No problem, ठीक है, very good, अच्छी बात है यक्ष मतलब देव नहीं होता है यक्ष में दैवी गुल होते हैं, विशेष्टाएं होती हैं लेकिन यक्ष देवता नहीं होता है, यक्ष यक्ष होता है देवता होता है, गंधर्व गंधर्व होता है भगवान भगवान होते हैं, ये कोटियां है चली आगे, कंदर्व देवता ने यदि असोग को चुना है तो निश्चित रूप से वह एक आर्योतर सर्भता की देन है अगर काम देव ने, काम देव ने, क्या किया है? पुष्प को महत्त दिया है उसको अपने स्रिंगार के रूणरे तुणीर के रूप में अस्त्र के रूप में प्रयोग किया है धारण किया है तब निश्चित रूप से असोक का पुष्प जो है अपनी विशेष्टाओं के कारण अपने गुणों के कारण निश्चे ही सम्माननी है निश्चे ही आदर सुपूल है ठीक है चलते हैं भाई अरे यार नाचने उचने का बाद छोण दो कुछ पढ़ाई कर लो भाईया ये नाचने का काम छोण दो ना इन आरियत्तर जातियों के उपास से वरुण थे क्या करते हैं भाई आरियोत्तर आर के बाद जो जातियां आई उनके उपास से क्या थे वरुण वरुण माने जल के देउता कुबेर थे बज्रपाणी यक्षपति थे क्या थे इंड्र थे यक्षपति थे कुबेर थे आरियत्तर जातियों ने इन सब की पूजा की उपासना की आरियत्तर माने आरिय के बाद आरिय से इतर दो प्रकार के लोग थे एक आरिय थे एक अनारिय थे या आर से इतर थे आरियत्तर सब्द दो सब्दों से मिल करके बना हुआ है आरिय और इत्तर इतर माने भिन अलग ज जो आ रहे हैं नहीं थे ठीक है समझ में आ गई बाद भाई यूपी बोर्ड में एक हिंदी नाम से बुख चलती है वही बुख चलेगी ठीक है न किसी को कोई दिक्कत तो किसी को कुछ पूचना आए तो पूच ये नहीं फिर आगे बढ़ते हैं अगर कही पे किसी को कुछ पूचना आए तो पूचिया नए फिर आगे चलते हैं ठिक है ओके और लाइक पूरा कर दीजिए जितने लोग देख रहे हैं उतनी तो लाइक हो जानी चाहिए यार ऐसा क्या कर रहे हैं आप लोग पढ़ भी रहे हो समझ में भी आ रहा है प्राब्लम भी नहीं है लेकिन वहां तक पहुची नहीं रहे हैं लगता है काउन सा उसमें बहुत बड़ा जो है बहुत बड़ी मेहनत करनी है उसको दबाएंगे तो बहुत बड़ा नुक्सान हो जाएगा क्लियर है समझ में आ रहा है सब लोग पढ़ रहे हैं लेकिन वहां तक नहीं कहुंचे एक छोटी सी बात क्या कहूं मैं उसके लिए बार-बार कहना पढ़ता है रोज कहना पढ़ता है ना यह गलत है कि चलिए अगले जो है पेज पर हम लोग आ जाते हैं और कंदर्प यद्यपी कामदेव का नाम हो गया है क्या है कंदर तुमाने कामदेव क्या है मैंने भी बताया कंदर्प का मतलब कामदेव और यहां पर लिखा हुआ है यद्यपी वहा गंदर्व का ही पर आये क्या है यह जो कंदर्प या कामदेव हैं यह गंदर्व ही हैं जब बात की गई यक्ष गंदर्व किन्नर आदी वेरी गुड अब बढ़िया हुआ है दोनों की संख्या बिल्कुल बराबर जब आगे बढ़ेंगे तो फिर करते जाएंगे चलते आगे तो आप क्या किये सीव से भिणने जाकर एक बार या पिट चुके थे क्या किया इस गंदर्व ने सीव के ऊपर भोले नाच के ऊपर अपना प्रभाव दिखाने की कोशिस की सीव के ऊपर अपना प्रभाव दिखाने की कोशिस की और हुआ क्या परिणाम सरूप सीव कोप का भाजन सीव कोप का भाजन आप लोग सब लोग जानते हैं परियाय का मतलब मतलब होता है सही बात है परियाय माने परियाय वाची भाई, परियाय माने परियाय वाची, परियाय वाची समझ गए, परियाय वाची जानते हैं न, समझ में आई, तो क्या करें है, कि सिव क्या हो गया, ये पिटने गए थे, अब सिव के सामने गए, पिट करके चले आए, नस्व ब्रस्ट हो गए, जल गए उनकी क्रोधागनी में, फिर क्या हो गया है, कहरें, और विष्णु से ये डरते थे, और बुद्ध देव ने उसे विने टक्कर लेकर के लौट आये थे, ये जो कामदेव थे, विष्णु से बहुत डरते थे, नारायण भगवान से, और बुद्ध देव से, महात्मा बुद्ध से भी, महात्मा बुद्ध पर भी अपना प्रभाव, महात्मा बुद्ध पर भी अपना प्रभाव दिखाने की कोशिस की थी, लेकिन महात्मा बुद्ध पर भी कामदेव का कोई प्रभाव नहीं पढ़ा, यद्यापी काम देव काम देव ता हार मानने वाले जीव ना थे बार बार हारने पर भिवा धुके नहीं नए नए अस्त्रों का प्रयोग करते रहे जब भगवान भोले नाच से क्या किया भई काम बुद्ध से काम देव डरते थे गये थे हिम्मत ही नहीं पड़ी और शीव के सामने भोले नाच के सामने एक बार साहस दिखाने का एक बार साहस दिखाने का प्रयास किया भगवान पर अपना प्रभाव दिखाने का प्रयास किया लेकिन किया क्या भाई बड़ी स्थिती दैनी हो गई बड़ी स्थिति देनी हो गई जैसे इस सिव ने तृति नेत्र खोला कामदेव का क्या हो गया काया कल्प हो गया माने काया ही बदल गई राख के रूप में सामने पड़े हुए दिखाई दिये जैसे भगवान सिव का तृति नेत्र खुला जैसे भगवान का तृति नेत्र खुला प्रोध जगा कामदेव राख के रूप में सामने प्रकट हो गई अर्थात क्या हो गई भश्मी भूत हो गई फिर क्या हो गया अशोक सायद अंतिम अस्त्र था क्या किया कामदेव ने अपने अस्त्रों का प्रयोग किया लेकिन कामदेव का अंतिम अस्त्र था वो था असुक के फूल बौध धर्म को इस नए अस्त्र से उन्होंने घायल कर दिया और यही अस्त्र बौध धर्म पर उन्होंने चलाया सैव मार्ग को अभिभूत कर दिया और सक्त साधना को जुका दिया क्या कर दिया ये लोगों पर इनका प्रभाव देखने को सैव पर हो गए बद्रयान इसका सबूत है कौल साधना इसका प्रमाण है और कपालिक इसका गवाह है बौध पर और सैव पर बौध पर और सक्त साधना पर इनका प्रभाव देखने को मिलता है समझ में आ गया जै महाकाल जै महादेव ना सैव मार्ग जो है सक्त मार्ग जो है सक्ति के मार्ग पर चलने वाले सक्ति के सिध्धान्त को स्विकार करने वाले ठीक है ना बद्रयान ही नियान नहीं जानते हैं बौद धर्म और जैन धर्म नहीं जानते हैं का पालिक नहीं जानते हैं बौद धर्म और जैन धर्म नहीं जानते हैं कभी नहीं पढ़ा बौद धर्म जैन धर्म के विशे में तो बड़े सर्म की बात है यार ठीक है ना ये सब संप्रदाएं है ब्रजयान, हीनयान नहीं जानते हैं ठीक है? ये शंप्रदाएं हैं शक्ति की उपासना करें रवींद्रनात रवींद्रनात ने इस भारतवर्ष को महा मानों समुद्र कहा है क्या किया भाई? कि रवींद्रनात टेगोर की बात कर रहे हैं रवींद्रनात टेगोर कह रहे हैं कि ये भारत कैसा है? महा मानों समुद्रों यहां पर विभिन प्रकार की संस्कृतियां विफिन प्रकार की जातियां जैसे आथ के कपालिक, सैव, जैन, बौध, सैव इस तरह के जो विफिन हिस्से हैं जैसे क्या किया भाई यहाँ पे उत्तर प्रदेश, मद्द प्रदेश, तिमला, देहरादून, नैनी ताल फिर हिंदू, मुस्लिम, सेख, इसाई, आदी फिर उसके बाद जातियां, आदी इस तरह से कपालिक बेटा होता है, एक मत है जो भगवान सिव का क्या करते हैं? अनुगमन करते हैं, उनकी सिख्छाओं का, उनके ग्यान का संप्रदाय है, ठीक है ना? अब चलते हैं, कह रहे हैं कि बिचित्र देश है, जहां असुर आये आर आये, सक आये, नाग आये, यक्ष आये, गंधर्व आये न जाने कितनी, न लाने कितनी मानो जातियां आए और आज के भरतवर्थ को बनाने में अपना हाथ लगा गई भारतवर्श कैसा देश है ? बड़ा विचित्र देश है और जो भी यहाँ आया जो भी सब्धिताएं आएं जो भी संस्कृतियां आएं जो भी जातियां आएं जो भी जातियां आई आज के भारत वर्ष के निर्माण में अपना योगदान करते हुए जा रही थी। क्या है जो भी भारत में आया जैसे उदारण के लिखा ना यक्षो यक्ष गंदर्व किन्नर नाग बेताल नहीं जानते हैं कई बार भी बता चुका हूँ ना अच्छा क्या नहीं समझ में आ रहा है ये तो बताईए ये तो बताईए क्या नहीं समझ में आ रहा है आसु बहाने स्थोड़ी कुछ होगा बाई जातियां है संग्याएं हैं जैसे मान लीजी आपको यक्ष गंदर्व नहीं समझ में आता अंग्रेज आए मुसलिम आए अंग्रेज आए मुसलिम आए तो कुछ न कुछ चीजें उन के आने से भारत को मिली है भले ही कम ही मिला हो कम ही मिला हो ये अलग भी से नुकसान ज़्यादा हुआ है ये अलग भी से है कहते हैं बाबर आया तो पहली बार भारत में तोफ खाना का प्रयोग हुआ तो खाना का प्रयोग बाबर ने सबसे पहले किया था बारूद का प्रयोग तो बारूद का उप्योग भारत में हुगा ना भारत के निर्माड में उसकी एक भूमिका है लेकिन अब इसके लिए हम यह नहीं कह सकते हैं कि भारत आया बाबर ने तो अच्छा किया नहीं उसने बहुत गंदा काम किया भारत की सब्वेता को संस्कृति को नुक्सान पहुचाए लेकिन ये भी है कि उसके आने से हमें कुछ मिला भी बड़ा ही थोड़ा ही मिला हो अलग बात तो क्या है? उसी तरह से ये नाग आये यक्ष आये असुर आये ना आर आये जो कुछ भी आये और भारत के निर्माण में अर्थात भारत में भी इतनी भी जातियां आई जो भी आई और आधनिक भारत के निर्माण में अपना अपना सहयोग करने लगी अब बस समझ में आया ठीक है फिर क कि या कह रहे हैं कि जिसे हम हिंदू रीतिनीति कहते हैं वे अनेक आर्य और आरेत्यर उपाधानों का आद्बुत मिस्षरण है। कैसी है समनवाइ मानि सब को साथ लेकर के सब को साथ लेकर के चलना है और इसी तरह से जो भी सब्व्यताई आई जो भी संस्कृतियां आई उनके अच्छे अच्छे गुणों को हमने अपनी संस्कृति में समाहित कर लिया है, स्विकार कर लिया है, अपना लिया है, ठीक है ना, फिर क्या कहे दिया, और यही आरे और आरे त्यार, आरे के और आरे के बाद आने वाली सब भताओं कम, हमने अपने संस्कृति में समाहित किया है, फिर क्या कह रहे हैं कि एक एक पस्व एक एक पक्षी न जाने कितनी स्मृतियों का भार लेकर हमारे सामने उपस्थित है जो भी पस्व पक्षी जीव जन्त जो कुछ भी है उनका एक इतिहास है उनका एक गवरोशाली अतीत है जब किसी भी आगर हम मान लीजिए किसी भी पस्व के विशय में जाती के विशय में संस्कृति के विशय में जब सुचते हैं विचार करते हैं मनन करते हैं और अन्वेशन करते हैं खोज करते हैं तब जा करके उसका इतिहास उसका अगवरोशाली इतिहास हमारे आखों के सम् असोक की भी अपनी इस्मृति परंपरा है असोक का भी एक इतिहास है असोक के फूल का भी एक इतिहास है आम की है बकुल की भी है चम्पे की भी है सब क्या हमें मालूम है कैथे सब का गौरोशाली इतिहास सब के गौरोशाली इतिहास से क्या हम वाकिब है सब के गवरोशाली इतिहास को क्या हम जानते हैं हम नहीं जानते हैं फिर क्या हो गया कि जितना मालुम है उसी का आर्थ क्या अस्पस्ट हो सका है और जो कुछ नहीं जानते हैं तो चलिए नहीं जानते हैं और जो जानते हैं क्या उसके महत्यों को समझ सके हैं, उसके इतिहास को जान सके हैं, नहीं, ये संभाव नहीं हो पाया है, ठीक है, समझ में आ रहा है, किसी को कोई दिखकत तो नहीं है, अगर कुछ पूछना है तो बताईए, हाँ, हो तो गया यार, अब अच्छा लगा, हमें और कोई दिखकत नहीं है, हमें दिखकत ये है, कि जितने लोग पढ़ रहे हूं, अगर उससे लाइक कम हो, तो फिर ये गलत है, बस और कोई बात नहीं, जो लाइक पढ़ रहे हैं, अगर लाइक उससे कम हो, तो ये तो गलत है, बस और कोई दिक्कत नहीं भाई आप पढ़ भी रहे हो समझ में आ रहा है प्राबलम भी क्लियर हो रही है और लाइक कम है ये गलत है ये नहीं होना चाहिए महा मानों, माने क्या है, स्रेष्ट मानों का, महा पुरुसों का, भारत में, भारत में महा पुरुसों का जन्म होता रहा है, तब पढ़ेंगे बेटा, एक-एक करके पढ़ेंगे, क्यों परिशान है, सब पढ़ेंगे, और परिच्छा के पहले सब कुछ पढ़ा देंगे, कु पढ़ाये के सर्व्याकरन कब पढ़ाएंगे गए चर संस्कीट कब पढ़ाएं गे मतलब जो पढ़ाया जा रहा है उसमें उनका इंट्रेस्ट नहीं रहता है और आगे की खोज खबर ज्यादा लेते रहते हैं यही सबसे बड़ी जो पढ़ाएंगे उसको नहीं पढ़ेंगे, उससे एक कदम आगे चलेंगे, आगे कदम चलने का मतलब, जब बहुत ज़्यादा आगे चलोगे तो गिर पढ़ोगे, हाथ पर तूट जाएगा, इसलिए सब साथ साथ चलेंगे, सब लोग साथ साथ पढ़ेंगे, कुछ इस बात की मैं गारंटी देता हूं बस, इससे जादा मैं कुछ नहीं कर सकता हूं, इससे जादा कहना है सकता हूं, ठीक है, कि जा कहों हूं, मैं किस तरह से विश्वास दिलाओं, कि कोई चीछ छूटे गा नहीं, कैसे विश्वास दिलाओं आपको और आप लोग अगर पढ़ रहे हैं तो आपको विश्वास होना चाहिए नहीं होना चाहिए पिछले साल चले जाएए देख लीजिए पूरे चैप्टर पूरे क्लास एक तरफ से एक एक टापिक को पढ़ाये गया है पुरानी वीडियो पुराने क्लास पढ़े हुए हैं लाइप क्लास पढ़े हैं ठीक है ना चलते हैं आगे कहते हैं न जाने कितने बुरे मुहूर्थ में मनो जन्मा देवता ने सिव पर बान ठेका था कहते हैं मनो जन्मा मन में जन्म लेने वाले या सब के मन में बसने वाले, सब के मन में बसने वाले कामदेव ने, मनो जन्मा का मतलब होगा मनो मन में जन्म लेने वाले सबके मन में है उससे कोई अचूता नहीं है कामनाएं कामदेव का मतलब कामनाएं इक्षाएं चाहत धन की, पैसे की, पद की, पतिष्ठा की, आदि की और क्या किया इसने सिव परबान खेंटा स्तरीर जल कर राख हो गया जैसे ही सिव पर आकरमण किया सिव का तृती नेत्र खुला और कामदेव विचारे विल्कुल जल करके राख हो गए यही होना था सिव के सामने गए थे अपना प्रभाव दिखाने अपना तेज दिखाने अपना काम का प्रभाव दिखाने और स्तिव कैसे थे भाई भगवान को कौन क्या कर सकता है तिव जुग को कौन सामने जा सकता है जिसकी मृत्यू आई होगी वह स्तिव से लड़ने के लिए सामना करने के लिए उनके मार्ग में औरोध करने के लिए फिर क्या हो गया खड़ा होगा प्रस्तुत होगा बाकी कोई उनके सामने जा नहीं सकता जो गया गा मृत्यु निश्चित है और ये कामदेव भी जानते थे कि सिव के जाने के बाद ये मृत्यु निश्चित है और क्यों गए थे क्यों कि एक दैवी कृत्य था, कभी-कभी ऐसा होता है, कि क्या होता है, जीवन से मृत्यु जो है गो स्रेवस्कारी हो जाती है, जीवन से मृत्यु स्रेयस्कारी, कल्यानकारी हो जाती, स्रेयस्कारी मने कल्यानकारी, तब क्या है, तब मनुष्य जो है, जीवन को छोण करके, मृत् उन्हें ये निर्णय लिया था, को क्या करेगा, क्या करेगा, मृत्य को भी बरण करेगा, फिर क्या कहते हैं, मृत्य के स्वाद को तो सब को चखना ही है, मृत्य का जो स्वाद है न, उसको तो सब को चखना है, वो सब के हिस्से में आने वाली है, और कोई चीज संसार में मिल चाहे न मिले, चाहे और संसार में कोई चीज मिले और चाहे न मिले, लेकिन मृत्य तो मिलनी ही मिलनी है, वो अलग बात है कि कब मिलेगी, कैसे मिलेगी, क्या होगा, और आदमी जानता है कि मृत्य होनी है, फिर भी, वो मरना नहीं चाहेता, क्या करेंगे, करें हैं, और बामन पुराण के खश्टम अध्याय में लिखा है कि गवाही पर हमें मालूम है कि उनका रत्न मैं धनुस तूट कर खंड खंड होकर धर्ती पर गिर गया क्या हो गया भाई बामन पुराण में इसका वरणन है कि सिव से जब लड़ने गए और सिव तो जल गए सिव तो जल गए और क्या हुआ उनका जो धनुस जो है काम देव के हांस से छूट करके गिर गया नीचे जमीन पर और फिर क्या हो गया जहां मूठ थी मूठ का मतलब जहां पर हाथ पकड़ करके धनुस को चलाया जाता है डोरी खीचा जाता है मूठ उसको मूठ कहते हैं वहा स्थान रुकमडी से बना था क्या है रुकमडी से बना था वह तूटकर धर की पर गिरा और चंपे के पूल बन गया अर था चंपा वह पुष्प बना चंपा वहा चंपा जो पुष्प है वो कामदेव की मूठ का जहां पकड़ते थे मूठिया पकड़ते थे उसका वो क्या है बदला हुगा स्वरूप है जो मूठ थी वो चंपे के रूप में हो गई रत्न मय का मतलब होता है आब हूशन मय और रत्नकौल सोना चांदी हीरा जवां रात आदी बहमूल रत्न पुरुकमणी नाम है लच्छमी की लच्छमी जी का भी नाम है और स्री कृष्ट की पत्नी का भी नाम है तो कह रहे हैं हीरे का बना हुआ जो नाह अस्थान था वह तूटकर गिरा और मौलुस्री में बन गया हीरा जब तूटा तो मौलुस्री बन गया मौलुस्री का पुस्प और मनोहर पुस्पों से बदल गया अच्छा ही हुआ इंद्रनील मड मडियों का अना हुआ कोटी देश भी तूट गया और वहाँ सुंदल पाटल पुस्पों में बदल गया परिवर्तित हो गया यह भी पुष्प क्या हुआ जितने भी उसके खंड विखंड हुए इससे हुए भाग हुए वो क्या कर दिया जैसे जैसे उसका धर्ती से अस्पर्स हुआ धर्ती के संपर्क में आई धर्ती के प्रभाव में आई वो क्या होने लगा वो क्या होने लगा सुन्दर पुष्पों में बदल गया वो धनुस का एक जो है आप देखो ऐसा होता है कि धनुस तो आप लोग देखे ही है अब मैं बना देता हूँ ऐसे होता है धनुस बीच में होता है ये पकड़ने का स्थान ऐसे होता है डोरी ऐसे ये होता है और ऐसे ये ये ऐसे होता है और ये ऐसे डोरी चढ़ा के ऐसे उलाए जाते है समझ गई बाद भाई उस मूठ के बगल का जो अस्थान होता है मूठ जाने बीच में जहां पकड़ते है उसके अस्थान का जो हां होता है उसको ना कहते है समझ गए मौल श्री भाइ पुष्प का नाम है यार ये सब संग्याएं है संग्या क्या आर्थ होगा अगर दे कमल अगर दे कदम्ब पुष्प के नाम है ये पुष्प के रूप में परिवर्तित हो गए ठीक है तीर भी बनाए अगर देखो मुझे से थोड़ा कला कम बनती है लेकिन अच्छे मन का मेरे बना नहीं है अभी ये आपको बताता हूं कैसे बनाना है अच्छा सब मिठा देते सब मिठा के फिर बनाते धनुस मैं ऐसे देखो ये होता है अब यहीं पर बना देते थोड़ा जाका खाली है ऐसे होता है जंस ऐसे होता है अर्दचेंद्रकार अर्दचेंद्रकार ऐसे होता है एक सरफ तो इसमें पर्मानेंट रस्ती बनी रहती है एक तरफ पर्मानेंट रस्ती बनी रहती है इसका ये होता है, इसे घुंडी, इसमें घुंडी बनी होती है, इसको क्या करते हैं, इसकी दोरी थ्वड़ा छोटी होती है, लेकिन इसमें भी ऐसे घुंडी बनी होती है, आप इस धोरी को खीच करके, टान करके यहाँ पर फंसा दिया जाता है, ठीक है न, ये होता है, बस बना दिये याद कुछ धनुस भी बना दिये सोनिर सिंग धनुस धनुस भी बना दिये बाण भी बना दिये और बाण तो ऐसे होता ही है ज्यादा तो मुझे आता नहीं है समझ गए ऐसे बना हो जिसको तीर कमान भी कहते धनुस भी कहते हैं ठीक है और किसी को कुछ कुछ पूछना है तो बताईए समझ में आया कि जल्दी बताईए किसी को कुछ पूछना है कहीं पे अरे यार मारना पीटना तुम लोग जो करोगे न पढ़ाई कम करोगे दाथ ज्यादा दिखाओगे ठीक है किसी को कहीं पे कोई दिक्कत हो तो बताईए जो दिक्कत उसको कमेंट करिए जल्दी से कमेंट करिए जो भी प्राबलम हो जो प्राबलम हो उसको क्लियर करिए कमेंट करिए बताईए ठीक है ना बता दिया देखिए नाह बता दिया हूँ इंद्र नील मड़ी का नाम है ना इंद्र नील मड़ी मड़ी है मड़ी जानते हैं मड़ी तो जानते हैं ठीक है मड़ी है मड़ी है रत्न मैं माने रत्नों से बना हुआ रत्न विभीन प्रकार के रत्नों होते है हीरा पन्ना माड़िक नील या क्या-क्या होता है उनंसब रत्नों से बना हुआ और रत्नमाने रत्नमाने बहमूल पत्थर बेश्कीमती पत्थर हीरा भी एक पत्थर ही है जो चमकता है बस इतनी सी बात होती है अब सोना भी धातु है ठूद अब सको भीया मुठ कहते हैं जो आप जिसको करें कि जहां जहां से ब क्लाया जाता है उस सको मूठ कहते हैं वह हां से पकड़ कर यह स aids के चलाया जाता है वह बिल्कुल एüस होता है ठीक इसको कहते है मूठ उसको नहाँना ही कहते है को ठीक है कि और रस भताओ dura k और कुछ पूछना है, अर्थात फिर क्लास को आगे बढ़ाने का काम किया जाए, ठीक है, जल्ली बताए, बस ये जान लो भाईया, सारों का मतलब ये है, कि जब गो धन उस तूट करके गीरा, पृत्वी पर गीरा, और इसके आगे जो वर्णन है, ये है, कि स्वरगिय चीजें बिना पृत्वी के संपर्ख के संसर्ग के आये मनोहर नहीं बनती हैं, अगर किसी चीज को, चाहे वो दैवी आभा, दैवी सक्ति ही क्यों न हो, अगर दैवी सक्ति दैवी आभा ही क्यों न हो, जब तक उसका पृत्वी से संसर्ग नहीं होगा, संपर्ख नहीं होगा, पृत्वी पर नहीं आएगी, तब तक अपने सुंदर आकार को कभी भी प्राप्त नहीं कर सकती है, ठीक है न, और बताइए, ठीक है, बस आज की क्लास करता हूं, अगले दिन आगे फिर पढ़ते हैं, ठीक है, अब फिर हम लोग फिर क्लास करेंगे, आगे तु चलेंगे लेकिन आज नहीं, आज के लिए क्लास की, बस समापन की गोशना, आगे चलेंगे, फिर पढ़ेंगे, फिर बढ़ेंगे, और इसी तरह से आप पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, लिखते रहिए, समझते रहिए, जहां पर, जहां पर जो भी प्राबलम हो, उसको बताइए, ठीक है,